नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना के साथ। जैसा कि आप लोगों ने वीडियो का टाइटल पढ़ लिया होगा, आज बहुत ही बहुत सारे अपडेट मिल रहे हैं। देखिएगा, सबसे महत्वपूर्ण बात कि जैसा कि आप लोगों ने वीडियो का टाइटल पढ़ लिया होगा, इसमें बताया गया है कि छत्तीसगढ़ में सबसे महत्वपूर्ण 35000पदों की स्वीकृति है, पूरा मामला देखेंगे। साथ में 200 से अधिक पदों पर भर्ती के नियम में बहुत बड़ा बदलाव किया गया है और साथ में आप देखेंगे कि छत्तीसगढ़ अनुसूचित जनजाति विभाग ने प्रेस विज्ञप्ति किया है और इसके क्या मायने हैं। और इसके अलावा आप देखेंगे कि 9 लाख से अधिक पदों की जो जानकारी प्राप्त हुई है उसके संबंध में। तो बिना किसी देरी के हम सभी मामलों पर फोकस करेंगे, तो जल्दी से चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा, सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहूँगा। छत्तीसगढ़ आदिम जाति एवं अनुसूचित जनजाति विभाग से है, जैसा कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। यहाँ पे ये जो है प्रेस विज्ञप्ति किया गया है, जो कि, अ, बोलना चाहिए प्रयास विद्यालयों के लिए है और वहाँ पे जो परीक्षा होनी है उसके संबंध में जो है ये प्रेस विज्ञप्ति किया गया है। तो इसका तात्पर्य क्या है? इसका तात्पर्य ये है कि बहुत सारे लोग जो हॉस्टल वार्डन भर्ती से संबंधित सवाल पूछ रहे थे, तो जैसा कि मैंने आप सभी को कहा है कि वो जो मामला है वित्त विभाग के पास अटका हुआ है, लेकिन ये याद रखिएगा उस भर्ती में बहुत ही जल्द अनुमति मिलने वाली है, ऐसा बताया जा रहा है। आप लोगों को बताना चाहूँगा कि प्रत्येक जिले में जो यहाँ इस विभाग के जो मेन सचिव है वो प्रत्येक जिले में जहाँ प्रयास विद्यालय है वहाँ दौरा कार्यक्रम चल रहा है और जो भी कमी है उसको दूर किया जा रहा है। और इसी कड़ी में जो छात्रावास अधीक्षक के संबंध में आप लोगों को बहुत ही जल्द जो है नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। ये आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि देखिएगा विभाग में किस गति से कार्य चल रहा है। और रही बात, ये बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि ये किस मंथ आ सकता है, तो अगर हम सेफ्टी पर्पस लेके चले गया, क्योंकि देखिएगा यहाँ पे बहुत सारी भर्तियाँ हैं। आप लोग सभी जानते हैं कि मैं बार-बार आप लोगों को नहीं बताना चाहूँगा कि बहुत सारी जो भर्तियां हैं, तो आप लोग जो सेफ्टी पर्पस लेके जो सितंबर अक्टूबर का जो महीना है आप लोग लेके चलिएगा, क्योंकि आप लोगों के साथ बहुत सारी वैकेंसियां हैं। तो वो जो है सेम सिलेबस, मैंने आपको फिर से कहा है पद के पीछे ना भाग के सिलेबस के पीछे भागिएगा। सिलेबस उठाइए और सिलेबस से तैयारी करिए, न कि क्योंकि, अ, हॉस्टल वार्डन का जो सिलेबस है वैसा ही सिलेबस आपका आरआई का है, वैसा ही सिलेबस अमीन पटवारी का है, तो आप वैसा ही तैयारी कर सकते हैं। तो ये मायने हैं जो आदिम जाति अनुसूचित जनजाति विभाग का जो प्रेस विज्ञप्ति किया है उसके। अब हम बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्वपूर्ण जो छत्तीसगढ़ में Swami Atmanand English medium school आप सभी जानते हैं कि वो जो है बहुत ही पॉपुलर है। यहाँ पे देखेंगे कि रायपुर में 232 पदों पर जो भर्ती हो रही है उसके नियमों में बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। जैसा कि आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, यहाँ बताया गया है कि Swami Atmanand English medium school में व्याख्याता शिक्षक, सहायक शिक्षक समेत अन्य के 232 पदों पर संविदा भर्ती होगी। इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इस बार फॉर्म ज़्यादा आने पर सभी लिखित परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे, ये याद रखिएगा। ज़्यादा आने पर भी सभी लिखित परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे। भर्ती प्रक्रिया में बदलाव किया गया है। इस बार एक पद के लिए 20 अभ्यर्थियों को ही लिखित परीक्षा में शामिल होने का अवसर दिया जाएगा, यानी 232 पदों के लिए 4640 परीक्षा देंगे। अफसरों का कहना है कि जितने भी आवेदन आएंगे उनकी शैक्षणिक योग्यता के आधार पर लिस्ट तैयार की जाएगी। एक पोस्ट के लिए 20 अभ्यर्थियों को ही लिखित परीक्षा के लिए मान्य किया जाएगा। इसी तरह शैक्षणिक योग्यता एवं लिखित परीक्षा के नंबरों के आधार पर इंटरव्यू के लिए पात्र अभ्यर्थियों की लिस्ट तैयार की जाएगी। इसके लिए एक पोस्ट के लिए 5 उम्मीदवारों का इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। संविदा भर्ती को लेकर एक और बदलाव किया गया है। इस बार रोजगार कार्यालय में पंजीयन अनिवार्य शर्त है। पिछले दिनों पीएससी में से प्यून भर्ती के लिए आवेदन मंगाए गए थे, इसमें भी रोजगार कार्यालय में पंजीयन अनिवार्य किया गया था। तो आप सभी जानते हैं कि ये 232 पदों पर जो बदलाव है वो आप लोगों को समझ आ गया होगा। इसके बाद एक और बहुत ही शानदार न्यूज़ है, 9 लाख पद। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि छत्तीसगढ़ और साथ में केंद्र में, मतलब केंद्र और राज्य दोनों में चुनाव का माहौल बना हुआ है। आप सभी जानते हैं अगले साल और उसके फिर अगले साल कहीं कहीं ना कहीं लोकसभा और विधानसभा दोनों का जो है वो चुनाव है, और इसमें सभी के अच्छे दिन आए ना आए, लेकिन इसमें सभी के अच्छे दिन आते हैं। चुनाव के समय सभी जो वर्ग है उसको साधा जाता है और सभी के फिर अच्छे दिन आते हैं, चाहे वो बेरोजगार हो, किसान हो या शासकीय कर्मचारी हो या अन्य, सभी के अच्छे दिन आने वाले हैं। फिलहाल जो जानकारी मिली है केंद्र सरकार ने, जैसा कि आप सभी जानते हैं अभी जिस प्रकार से हमारे छत्तीसगढ़ में विधानसभा सत्र चल रहा है उसी प्रकार से केंद्र में मान, जो है मानसून सत्र चल रहा है। तो केंद्र सरकार ने जो जानकारी दी है वहां पे बताया गया है, जैसे कि आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, केंद्र सरकार ने 9.79 लाख पद खाली है। सर्वाधिक खाली पद वाले मंत्रालय या विभाग कौन-कौन से देखे तो सबसे ज़्यादा है अगर हम बात करें रेलवे में दो लाख तिरानवे हज़ार चार सौ तिरालीस, रक्षा विभाग में दो लाख चौंसठ हज़ार सात सौ छः, गृह मंत्रालय में एक लाख तिरालीस हज़ार पाँच सौ छत्तीस, डाक में नब्बे हज़ार पचास, राजस्व में अस्सी हज़ार दो सौ तिरालीस, भारतीय लेखा परीक्षा तथा लेखा विभाग में पच्चीस हज़ार नौ सौ चौंतीस, परमाणु ऊर्जा में नौ हज़ार चार सौ साठ और विज्ञान प्रौद्योगिकी में आठ हज़ार पाँच सौ तिरालीस पद खाली है। तो देखिएगा यहाँ पे आप लोग आप लोगों के लिए सुनहरा अवसर है। अगर आप केंद्र की भर्तियों पर जाना चाहते हैं तो केंद्र में जाइए, अगर आप राज्य की भर्तियों में जाना चाहते हैं तो राज्य की जाइए। दोनों आप लोगों के पास अपॉर्चुनिटी है, बस आप लोग तैयारी करिएगा। साथ में देखिएगा छत्तीसगढ़ में 35000 पदों की जो जानकारी स्वीकृति मिली है वो ये है, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि छत्तीसगढ़ में विधानसभा का मानसून सत्र चालू है, विधानसभा सत्र चालू है और इस संबंध में देखिएगा यहाँ पे कुछ प्रश्न लगाए गए थे और प्रश्न लगाने के बाद सबसे महत्वपूर्ण है कि पूछा गया था, जानकारी पूछी गई थी कि सबसे महत्वपूर्ण 2019 से जून 2022 तक कितने पदों की जो स्वीकृति मिली है इस प्रकार से। तो उन्होंने बताया कि 35,000 पदों की स्वीकृति मिली है और जिसमें कि 18,000 पद जो है सरकारी लोग जो 2019 से 2022 तक 18,000 लोग जो है जिनको सरकारी नौकरी मिल गई है, चाहे वो CGPSC के माध्यम हो या CG VYAPAM के माध्यम से हो या आप सभी जानते हैं कि कनिष्ठ कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से हो, तो यहाँ पे 18,000 लोगों को सरकारी नौकरी मिल चुकी है। तो देखिएगा किस प्रकार से यहाँ पे आने वाले समय में आपको कंटिन्यू और भी बहुत सारे पदों की जानकारी मिलेगी। देखिएगा बहुत सारे पदों की जान स्वीकृति जो है इस हफ्ता मिली है। आपको आने वाले समय में मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से पदों की जो है स्वीकृति मिली है और साथ में आप ये देखिएगा कि कौन-कौन से भर्ती विज्ञापन इस सप्ताह निकले हैं, इस पर हम पूरी चर्चा करेंगे। साथ में देखिएगा आप लोग जो विधानसभा सत्र है उसको भी आप देखते रहिएगा किस प्रकार से वहाँ पे भर्तियों से संबंधित सवाल पूछे जा रहे हैं और उसके क्या जवाब मिल रहे हैं। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब जरूर करें। तथा ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे और पॉजिटिव रहे।